नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है भूपेंद्र सिंह। आज के इस वीडियो में आपका स्वागत है। आज हम light emitting diode means LED के बारे में डिस्कस करेंगे। LED, what is LED? LED, a light emitting diode is a semiconductor device which can emit light when an electric current passes through it. Means LED एक semiconductor डिवाइस है जिसमें अगर इलेक्ट्रिक करंट को पास कराया जाए तो वो लाइट एमिट करने लगता है। आप फिगर में देख सकते हैं ये LED है। LED का फुल फॉर्म होता है Light emitting diode. ये एक semiconductor का electronics डिवाइस होता है जिसका यूज लाइट को ग्लो कराने के लिए इंडिकेटर या डिस्प्ले के रूप में किया जाता है। इसमें दो टर्मिनल होते हैं, आप देख सकते हैं यहाँ पर एक टर्मिनल ये है और एक टर्मिनल ये है, जिसमें एक टर्मिनल एनोड होता है और दूसरा टर्मिनल कैथोड होता है, जिसकी लेग लंबी होती है। लॉन्ग लेग वाला एनोड होता है, शॉर्ट लेग वाला कैथोड होता है। हमने यहाँ पर पूरा डिटेल में दिखाया है इसकी Construction को। यहाँ पर ये LED का सिंबल है, ये एनोड है, इसको एनोड बोलते हैं और इसको कैथोड बोलते हैं, या इसको P और N से भी डिनोट कर सकते हैं। इसमें दो एरो बाहर की तरफ होते हैं। नॉर्मल diode के सिंबल में सिर्फ इतना ही होता है। ये एनोड है, ये कैथोड है। ये सिंबल आप याद कर लीजिए। हमने एक सिंपल LED सर्किट यहाँ पर बना के दिखाया है। ये बैटरी का या जो Voltage सोर्स है उसका पॉजिटिव है और उसको बैटरी के पॉजिटिव को LED के पॉजिटिव से कनेक्ट किया है और बैटरी के नेगेटिव को LED के नेगेटिव से किया। मीन्स हमने इसको फॉरवर्ड वाइज किया है। सीरीज में एक हमने रेजिस्टेंस रजिस्टर लगा दिया है। तो ये LED का एक सिंपल सर्किट हो गया। यहाँ पर LED की जो इंटरनल जो स्ट्रक्चर है, ये हमारा वायर बॉन्ड होता है। यहाँ पर एक छोटा सा दिखेगा आपको फोटो में, और ये एनविल पोस्ट है ये, और ये एपॉक्सी लेंस है ये वाला, और ये यहाँ पर एक रिफ्लेक्टिव कैविटी होती है जहाँ से लाइट रिफ्लेक्ट होती है डिफरेंट डिफरेंट कलर की, और ये यहाँ पर एक फ्लैट स्पॉट होता है, ये हर LED में होता है, और ये दो टर्मिनल हो जाते हैं। इस तरह से आपने देखा LED कैसा देखने में किस तरह से होता है। ये डिफरेंट डिफरेंट कलर के हो सकते हैं।
Light emitting diode. LED एक diode होता है, एक तरह का diode ही होता है जो फॉरवर्ड बायस में किए जाने पर लाइट एमिट करता है। Normal PN diode light emit नहीं करता है, वहाँ पर हीट जनरेट हो सकती होती है, LED में लाइट एमिट होती है। pn junction को फॉरवर्ड बायस किए जाने पर एन रीजन के इलेक्ट्रॉन, एन रीजन से इलेक्ट्रॉन इधर मूव करेंगे और पी रीजन से होल जंक्शन की तरफ चलने लगते हैं। इधर पी में होल मेजॉरिटी में होते हैं, ये देखिए होल हैं सारे, और एन में इलेक्ट्रॉन, इसमें एन में इलेक्ट्रॉन मेजॉरिटी में होते हैं, तो ये जंक्शन की तरफ मूव करने लगते हैं। ये इलेक्ट्रॉन और होल जंक्शन पर कंबाइन हो जाते हैं। देखिए ये कंबाइन हो गया इलेक्ट्रॉन होल, ये कंबाइन हो गया, ये, ये इलेक्ट्रॉन होल कंबाइन हो गए, जिसके कारण, इनके कारण जर, जर्मेनियम और सिलिकॉन जंक्शन पर मैक्सिमम जो एनर्जी है वो हीट में कन्वर्ट होती है जर्मेनियम सिलिकॉन। लेकिन LED गैलियम आर्सेनाइड फास्फाइड या गैलियम फास्फाइड से बनती है जिसका जंक्शन, इसलिए ये हीट लाइट जनरेट करते हैं। लिखा है यहाँ पर, जब gallium phosphide gallium arsenide phosphide के मिक्सर से बने जंक्शन को फॉरवर्ड बायस किया जाता है तब उत्पन्न होने वाली एनर्जी जो है विजुअल लाइट के रूप में उत्पन्न होती है। किसी जिस कलर का, जिस मटेरियल को, जिस मटेरियल को उसी तरह के light red green white blue generate होगी। तो यहाँ पर होल रिकॉम्बिनेशन हो रहा है। देखिए यहाँ पर बैटरी को हमने पॉजिटिव से कनेक्ट किया था और यहाँ पर नेगेटिव से इसके एन टाइप मटेरियल को। तो इस तरह से आपने देखा है कि जो गैलियम आर्सेनाइड फास्फाइड से बने जंक्शन को अगर फॉरवर्ड किया जाएगा तो जो हीट एनर्जी है वो लाइट के फॉर्म में जनरेट होगी। Working principle of LED, यदि इनके जंक्शन को कवर करने वाला मटेरियल ट्रांसपेरेंट होता है LED में, तो क्या होता है, विजुअल लाइट बाहर निकल आती है। अभी हमने देखा LED में ये जो वाला मटेरियल है ये ट्रांसपेरेंट होता है यहाँ पर, इसीलिए लाइट बाहर आती है। तो ट्रांसपेरेंट होता तो ये एक विजिबल लाइट बाहर निकल कर आता है और जंक्शन एक लाइट सोर्स की तरह लगने लगेगा, ऐसे लगेगा कि जैसे कोई लाइट सोर्स हो। ये यहाँ पर जंक्शन होता है और यहाँ पर ये हमारा ट्रांसपेरेंट मटेरियल होता है। जंक्शन को, जंक्शन से उत्पन्न होने वाले प्रकाश का जो रंग है उस पर यूज किए गए semiconductor के मटेरियल पर डिपेंड करता है। जो जंक्शन में जैसे गैलियम, गैलियम फास्फाइड है, जी ए गैलियम फास्फाइड, अब इससे उत्पन्न होने वाला प्रकाश का रंग या तो रेड होगा या ग्रीन होगा, वो डिपेंड करता है किस किस मिक्सचर को मिलाया। तो अलग-अलग semiconductor मटेरियल से अलग-अलग कलर की LED बनती है। LED कैसे लाइट को कैसे जन उत्पन्न करता है? तो LED में यूज किए गए पी तथा एन प्रकार के जो मटेरियल हैं वो पदार्थ में इलेक्ट्रॉन दो विभिन्न ऊर्जा स्तर पर होते हैं। अब दो ऊर्जा स्तर कौन कौन से होते हैं? एक होता है हमारा वैलेंसी, वैलेंसी बैंड, वैलेंसी बैंड, उसके बाद दूसरा होता है हमारा कंडक्शन बैंड, और ये होता है हमारा forbidden energy gap, forbidden energy gap. तो दो एनर्जी लेवल होते हैं। जब इस पी तथा एन पदार्थों की जो डोपिंग, दोनों को मिलाकर डोपिंग होती है, उससे जंक्शन बनाया जाता है, और जब इन जंक्शन को किसी इलेक्ट्रिक सोर्स से जोड़ा जाता है तब दोनों जंक्शन के बीच एक विद्युत क्षेत्र बन जाता है, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल जनरेट होता है, जिसके कारण इलेक्ट्रॉन और तथा होल अपने ऊपर एक बल का अनुभव करते हैं, इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स जनरेट होता है। इस विद्युत बल के कारण ही, इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स के कारण ही इलेक्ट्रॉन एन प्रकार के पदार्थ से निकलकर और पी टाइप से होल निकलकर ये जंक्शन की तरफ चलने लगते हैं। अर्थात जो इलेक्ट्रॉन जो है हाई एनर्जी लेवल से लो एनर्जी लेवल की तरफ मूव करता है। तो इस जो एनर्जी लेवल के जो जो डिफरेंस होता है उसमें एनर्जी जो है फोटॉन के रूप में उत्सर्जित करता है और यह फोटॉन ही प्रकाश के रूप में दिखाई देता है। नॉर्मल diode में वो एनर्जी जो है हीट के रूप में उत्सर्जित होती है, लेकिन LED में ये लाइट के रूप में। उत्सर्जित होने वाले फोटॉन की Frequency जो है ऊर्जा स्तर के अंतर पर निर्भर करता है, ठीक है। और इसी आवृत्ति से ही उत्सर्जित प्रकाश का कलर का भी ज्ञान होता है। वो डिपेंड करता है कि किस टाइप का semiconductor मटेरियल हमने यूज़ किया, किया यूज़ किया, गैलियम आर्सेनाइड किया है, गैलियम आर्सेनाइड फास्फाइड किया है, या aluminium gallium arsenide phosphide use किया है, तो ये सब कुछ उस पर डिपेंड करता है। तो ये इधर पी में होल मेजॉरिटी में होते हैं और एन में इलेक्ट्रॉन मेजॉरिटी में होते हैं, तो इधर से होल, इधर से इलेक्ट्रॉन मूव करने लगते हैं। ये हमने यहाँ पर एक फॉरवर्ड बायस में बी आई कर्व दिखाया है। यहाँ पर करंट है, इधर Voltage है और ये हमारा कर्व है। LED का एक सिंपल सर्किट दिखाया है। ये हमारा Voltage सोर्स है, एक सीरीज में रजिस्टर लगा दिया आर एस LED और ये ग्राउंड कर दिया। तो इसमें क्या होता है, आर एस एक रजिस्टर इसलिए लगाना पड़ता है, ये इसको प्रोटेक्ट करता है ओवर करंट से, LED अदरवाइज ये LED डैमेज हो सकता है। तो आर एस की वैल्यू इस फॉर्मूले से निकाल सकते हैं, R S equal to B S minus B upon I. B S means voltage source, B है जो diode के अक्रॉस फॉरवर्ड Voltage है ये, और करंट। इस तरह से हम आर एस की वैल्यू निकाल सकते हैं।
हमने यहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट कलर की LED और उन किस, उनका जो जंक्शन है वो किस मटेरियल से बना है उनके बारे में, और उनकी जो फॉरवर्ड, टिपिकल फॉरवर्ड Voltage है उसकी रेंज भी हमने दिखाई है। तो ब्लू, ये सॉरी ये टाइपिंग मिस्टेक है, ब्लू, ब्लू क्या होता है, इंडियम गैलियम नाइट्रेट का होता है, जिसकी फॉरवर्ड Voltage 2.5 टू 3.7 होती है। ऐसे ही ग्रीन, ग्रीन बनता है, ग्रीन और रेड जनरली गैलियम फास्फाइड या गैलियम आर्सेनाइड फास्फाइड का बना होता है। तो रेड ग्रीन कलर का जो फॉरवर्ड Voltage होता है 2.2 वोल्ट। ऐसे ही रेड गैलियम आर्सेनाइड फास्फाइड का होता है 1.6 टू 2 वोल्ट। वाइट कलर गैलियम नाइट्रेट का होता है ये 4 पॉइंट, इसका फॉरवर्ड Voltage थोड़ा ज़्यादा होता है। और इंफ्रारेड LED भी होती हैं, ये गैलियम सल्फाइड या एल्युमिनियम गैलियम सल्फाइड का होता है, ये लगभग 1.8 या 1.9 के आसपास होता है। तो इंफ्रारेड LED का यूज रिमोट में होता है जनरली, और डिफरेंट डिफरेंट LED का यूज इंडिकेटर और दूसरे कामों में इसका यूज होता है। Application of LED, तो LED का सबसे ज़्यादा यूज आजकल बल्ब में हो रहा है। LED की बल्ब होता है, स्ट्रिप LED, LED strip में भी LED का यूज हो रहा है। टीवी, कंप्यूटर, मॉनिटर, इन सभी में LED का यूज हो रहा है। बैकलाइट डिस्प्ले में, डिस्प्ले बोर्ड में होता है, जैसे रेलवे स्टेशन पे डिस्प्ले बोर्ड है या कहीं और डिस्प्ले बोर्ड जहाँ कहीं भी होंगे वहाँ पर LED का यूज होता है इनमें। ऑटोमोटिव में भी LED का जितने भी हमारे वाहन हैं उन सब में LED light, LED bulb होते हैं, उन सब में इनका यूज़ किया जाता है इंडिकेटर और दूसरे सभी लाइट्स में। LED used in dimming of light, dimming में भी इसका यूज़ किया जाता है। ट्रैफिक सिग्नल भी आजकल LED के जो इंडिकेटर होते हैं रेड, इस तरह से, इस तरह से LED जो डिस्प्ले ट्रैफिक लाइट होती है रेड ग्रीन येलो की, तो वो सारे जो इंडिकेटर होते हैं वो LED के बने होते हैं। और इसके एडवांटेज ये होते हैं कि LED बहुत ही कम Voltage पर ऑपरेट हो जाता है और ये जनरली 5 वोल्ट पर लगभग 10 मिली एम्पियर करंट लेता है। इसकी इफिशियंसी बहुत ज़्यादा होती है, लाइफ भी LED की बहुत ज़्यादा होती है। LED को ऑपरेशन के बाद इसको ठंडा करने की ज़रूरत नहीं होती क्योंकि ये बहुत कम हीट जनरेट करता है। नॉर्मल फिलामेंट वाला बल्ब जो हो जाता है हीट हो जाता है। LED स्मॉल साइज़ में होता है और लाइट वेट में होता है। बहुत ही छोटे-छोटे LED होते हैं और छोटे भी होते हैं, उनका वेट भी बहुत कम होता है, लाइट वेट होते हैं।
इनको कैरी करना बहुत ही आसान होता है। प्रकाश उत्पन्न करने वाले LED के अतिरिक्त अन्य प्रकार के LED का जो लाइफ होती है वो थोड़ी ज़्यादा होती है। It can be turn on and turn off very quickly. इनको ऑन ऑफ बहुत ही फास्ट किया जा सकता है, बहुत ही क्विकली किया जा सकता है। इनकी स्विचिंग स्पीड काफ़ी ज़्यादा होती है। इजीली अवेलेबल मार्केट में इजीली अवेलेबल हैं और मैनी कलर में, जैसे रेड, ग्रीन, ब्लू, वाइट और ये सारे कलर हैं। उसके अलावा और भी कई सारे कलर हैं। इंफ्रारेड LED भी है, बाई कलर LED भी मार्केट में, bi colour, bi colour, tri colour, multi colour, इस तरह से कई तरह की LED मार्केट में अवेलेबल हैं। अगले वीडियो में हम इन सब चीज़ों का प्रैक्टिकल करके दिखाएंगे कि मल्टीमीटर से LED को कैसे टेस्ट करते हैं, इसका एनोड कैथोड कैसे फाइंड आउट करते हैं, इसका करैक्टरिस्टिक्स और ये सब कुछ हम नेक्स्ट वीडियो में करके दिखाएंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो हमारे वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.